कोरोला की वज़े से जिस तरह की स्थिती हमारे देश को देखने को मिली उससे तो हर कोई है वाकिफ है ऐसे में लोगों ने अपनी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने के लिए कई तरह के उपाय अपनाया कभी काड़ा पीकर तो कभी हरी सबजियां खाकर तो कभी अड़ने खाकर ऐसे में डॉक्टरों ने विटमिन सी से युग्ध फलो और सबजियों को खाने का सुझाव दिया था लेकिन क्या आप जानते हैं कि विटमिन सी हमारे शरीड के लिए कितना मददगार है नहीं जानते तो आईए जानते हैं विटमिन सी को हानिकारक बैक्टिरिया और वाइरसों से लड़ने में भी मदद करती है आजकल के विस्द जीवन शैली में लोग खान पान पे ज्यादा ध्यान नहीं दे पाते ऐसे में कई लोगों को कई दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है वरतमान में कई लोग उच्छ रक्त चाप से भी परिशान है ऐसे में विटमिन C उच्छो रख्त चाप को भी ने अन्दिर्द रखने में मदद करता है यहीं नई विटमिन C हमारे हड्डियों को भी स्वास्त रखने में मदद करता है विटमिन C ज्यादतर साइडरस फ्रूड में पाय जाता है जैसे कि संत्रव और मौसमी विटमिन C हमारे शरीर में स्टोर नहीं रह पाती इसलिए महिलाओं को एक दिन में 75 मिलिग्राम और पुरुषों को 90 मिलिग्राम विटमिन C की आवशक्ता होती है विटमिन C अन्य पुशक्ततों जैसे विटमिन A वा आयरन के साथ मिलकर शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाती है ऐसे ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना हुले